C यते C++ दे string दे tutorial वीच आपदा स्वागत है. इस string वीच असी सिखांगे. String की हुन्दा है. String नूँ declare करना. String नू initialize करना. String ते कुछ उधारण. असी कुछ आम errors अते ओना दे हाल भी वेखांगे. इस tutorial नू record करनली मैं वर्थ रही हां. Uventu Operating System 11.04 GCC अते G++ Compiler Version 4.6.1 आओ strings दी जान परचानतों शुरू करिये. String करेक्टर्स दी एक लड़ी है जसनू data item दी तरह समझा जाओंदा है. जिवे string size is equal to string length plus 1. मैं त्वानू string नू declare करना दस दी हां. इस्दे लई syntax A है. कैर name of the string अते size. कैर एक data type है. name of the string string दा नाम है. अते असी इते size दे सक्दे हां. उधारण इत्थी असी एक करेक्टर string नेम डिकलियर कीता है. जिस्दा size 10 है. हुन एक उधारण देख दे हां. मैं पहले ही code नू लिख्या होया है. इसनू खोलिये. याद रखो. साधी फाइल दा नाम string.c है. इस प्रोग्राम भी जसी user बलों string input लवांगे. अते इसनू प्रिंट करांगे. हुन मैंनू code समझाऊन देओ. ए साधी header फाइल है. इत्थी string.h which, declaration, functions, constants, अत्थी string handling utilities शामल हांद. जदो भी string functional काम कर देऊ, header फाइल लगानी पैंदी है. ए साधा main function है. इत्थी असी size 30 दा एक string declare कार रहे हां. इत्थे user तो string लए रहे हां. string नू पढ़न लई असी format specifier %s ते नाल scanf function वर्त्या है. इत्थे असी caret, ati slash and chain string with spaces देनली वर्त रहे हां. असी string नू प्रिंट करांगे. ए साधी return statement है. हुन save ते click करो. हुन program नू चलाउंदे हां. अपने keyboard ते ctrl, alt और t बटन दबा के terminal window खोलो. compile करन लई gcc, space, string.c, space, hyphen, o, space, str, और enter दबाओ. चलाउं लई लिखो, dot slash str, हुन enter दबाओ. screen ते display होया है, enter the string. मैं talk to a teacher project लिखती हां. हुन enter दबाओ. इसदी output वेखो, the string is talk to a teacher. हुन अपनी slide ते वापस आउंदे हां. हुन ता कसी string दे declaration दे बारे चर्चा किती है. हुन string इनिशिलाईज करन दे बारे जानांगे. इस लई syntax इस तरह है, care where name size is equal to string. उदारण इतने अजी एक character string name declare कीता है, जिस्दा size 10 है, और string priya है. एक गरन लई एक होर syntax है, care where name is equal to string, single quote switch. उदारण care name 10 is equal to priya, single quote switch. मैं तो नूँ पहले syntax दी वर्तो, एक उदारण नाल दस दी हां. हसी ओही उदारण वर्तांगे. पहले आपने keyboard ते shift control अथे s बटन इकठे दबाओ. हुन फाइल नू string initialize दे नाम नाल सेव करू. अते save प्रेस करू. असी string नू initialize करन लगे हां. इसली 5th line विच लिखो, equal to अते double quote switch, spoken tutorial. हुन सेव दबाओ. हुन इना दो लाइना नू हटा दो, असी सिर्फ string प्रिंट करांगे. हुन सेव दबाओ. एक्सिक्यूट करो. आपने टर्मिनल ते वापस आओ. compile करन लगे लिखो. gcc space string initialize.c space hyphen o space str2. इत्ते साढ़े को str2 है, क्योंकि असी string.c file दे output parameter string नू overwrite नहीं करना चाओंदे. हुन एंटर दबाओ. चलाओन लगे लिखो dot slash str2. आउट्पुट ए आउंदी है, the string is spoken tutorial. हुन असी कुछ आम गलतियां दे बारे जानांगे. अपनी प्रोग्राम ते वापस आओ. मन लो, string दे spelling s-t-i-n-g लिख दिते हान. हुन सेव दबाओ. एक्जिक्यूट करो, अपने टर्मिनल ते वापस आओ. पहले दी तरह compile करो. असी एक fatal error देखते हां. जो है string.h, no such file और directory. Compilation terminated. प्रोग्राम ते वापस आओ. ए इसली होया है कि compiler नू string.h नाम दी कोई भी header file नहीं लब्भी है. जिस करके ए error दे रहा है. चलो इस error नू ठीक करिए. इत्थे R लिखो. हुन सेव दबाओ. फिर तू चलाओ. अपने terminal ते वापस आओ. पहले दी तरह compile करके चलाओ. हाँ, ए चाल रहा है. हुन एक खोर आम error वेख दे हां. अपने प्रोग्राम ते वापस आओ. मन लो, इत्थे मैं कैर दी था, int लिख दी हां. हुन सेव दबाओ. देखिए की हुन्दा है. अपनी terminal ते वापस आओ. prompt clear करो. पहले दी तरह compile करो. असी एक कैरर देख दे हां. white character array initialize from non-white string. इस दा कारण है, %s format specified care type argument लही हुन्दा है. पर argument to the type int है. अपनी प्रोग्राम ते वापस आओ. इस दी वज़ा है कि असी string लई %s format specified दी वर्तो कीती है. पर असी ओनूं integer data type नाल initialize का रहे हां. चलो, error नूं ठीक करिए. इत्थे care लिखो. save दबाओ. आपने terminal ते वापस आओ. पहले दी तरह compile करो. अते चलाओ. हां, ए चाल रहा है. चलो, हुन देख देहां कि इसी प्रोग्राम नूं C++ विच किवेच चलाँ देहां. आपने प्रोग्राम ते वापस आओ. मैंनू आपनी string file string.c खोलन देओ. इत्थे असी code एडिट कराँगे. पहले अपने keyboard ते Ctrl-Shift अते S बटन इकठे दबाओ. हुन फाइल नू .cpp extension नाल सेव करो. अते सेव दबाओ. हुन असी header file नू I-O stream नाल बदलांगे. इसदे नाल using statement नू भी लिखो. हुन सेव दबाओ. हुन इस declaration नू डिलीट कराँगे. इक string variable declare करो. लिखो string space, strname हते एक semicolon. सेव दबाओ. printf statement नू cout statement नाल बदलो. इत्थे बंद bracket नू डिलीट करो. scanf statement नू डिलीट करो. अते लिखो get line bracket शुरू. अते bracket बन. bracket विच लिखो c in str name. अन्त विच एक semicolon टाइप करो. हुन printf statement नू cout नाल बदलो. format specifier अते slash n नू डिलीट करो. हुन comma डिलीट करो. दो opening angle brackets लिखो. इस bracket नू डिलीट करो. दो opening angle brackets लिखो. दो quotes विच slash n लिखो. फिर save button दबाओ. इत्थे असी एक string variable str name नू declare कीता है. c++ विच किसे format specifier दी वर्तो नहीं होंदी है. इसलिए compiler नू पता होना चाहिदा है कि str name एक string variable है. इत्थे get line दी वर्तो input लड़ी विचो character currently होई है. ये उनान्यू string दी तरह store करेगा. आपने terminal ते वापस आओ. प्रॉंप्ट क्लियर करो. कंपाइल करन ले लिखो. g++ space string.cpp space hyphen o space str3. अते enter दबाओ. चलाओन ले लिखो dot slash str3. enter दबाओ. enter the string display होया है. मैं लिख दी हाँ talk to a teacher. असी देख सकते हां की output सी कोड दी तरह ही है. हुन आपनी slides से वापस आओ. संखेब बिच इस टुटोरियल बिच असी सिख्या है. string नूँ declare करना. उधारण care str name 30. string नूँ initialize करना. उधारण care str name 30. is equal to talk to a teacher. assignment लई. दूसरी syntax दी वर्त्यों करके string नूप्रिंट करवान लेई. प्रोग्राम लिखो. हेट दित्ते गए लेंक ते वीडियो वेखो. इस spoken tutorial project बारे संखेब पिज जानकारी देवेगा. प्रयाप bandwidth ना होवेता डाउनलोड करके वेख सकदे हो. Spoken Tutorial Project इम spoken tutorial वीडियो दा इस्तेमाल करके वर्क्षाप चलाऊंदी है. ओनलाइन टेस्ट पास करन वाल्यानो certificate दित्ते जान देहन. होड जानकारी लें contact at spoken-tutorial.org नू लिखो. Spoken Tutorial Project Talk to a Teacher Project दा एक हिस्सा है. ए प्रोजेक्ट National Mission on Education ICT MA4D भारत सरकार द्वारा समर्थित है. इस मिशन दी होड जानकारी दित्ते गए लेंक ते मवजूद है. शेव गर्ग द्वारा लिखी गए स्क्रिप्ट किरन दी अवाद विच हाजर है. देखन लई तन वाद.